Hello friends, Anil Sherry आपका English Fluency Coach एक बार फिर हाजिर एक नए वीडियो के साथ। और इस बार मैं लेके आया हूं आपके लिए खुशखबरी। और खुशखबरी ये है कि जो किताब मैं पिछले कुछ महीनों से लिख रहा था वो पूरी हो गई है और Amazon पर अवेलेबल है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से किताब देख सकते हैं। दोस्तों, इस किताब की खासियत यह है कि इसमें 2828 वर्ड्स हैं और हर इंग्लिश के वर्ड का Pronunciation और अर्थ Hindi में दिया गया है, जिससे आपको समझ में आ जाए कि इस वर्ड को किस तरह बोला जाता है और इसका अर्थ क्या है और हर वर्ड को वाक्य में कैसे इस्तेमाल करना है ये भी अच्छे से समझाया गया है। और उसी किताब में से आज मैं कुछ वर्ड्स लेके आया हूं दोस्तों। पर उससे पहले मैं आपको बताऊं इस किताब का टाइटल। इस किताब का टाइटल है English Vocabulary for Hindi Speakers. I repeat, English Vocabulary for Hindi Speakers. और इस किताब का सब टाइटल है read repeat and speak. Read repeat and speak. तो चलिए आज का वीडियो दोस्तों शुरू करते हैं। फर्स्ट वर्ड है अबहॉर। अबहॉर का दोस्तों मीनिंग होता है अत्यधिक घृणा करना। इसका सेकंड और थर्ड फॉर्म जब बनाते हैं तो लास्ट में सिंगल are की जगह डबल आर आ जाता है और ईडी जुड़ जाता है, अबहॉर्ड हो जाता है। सेंटेंस है we must abhor poverty. हमें गरीबी से ज़रूर नफरत करनी चाहिए। We must abhor poverty. Next word है दोस्तों एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मीनिंग होता है स्वीकार करना या ग्रहण करना या सहमत होना। दोस्तों इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म में ईडी जुड़ जाता है तो हो जाता है एक्सेप्टेड। सेंटेंसेस हैं प्लीज एक्सेप्ट माय अपॉलोजी। दोस्तों अपॉलोजी का मतलब होता है मांगी गई माफी। प्लीज एक्सेप्ट माय अपॉलोजी का मीनिंग हुआ कृपया मेरी माफी स्वीकार करें, मतलब कि कृपया मुझे माफ कर दें। नेक्स्ट सेंटेंस है why won't you accept his proposal. Why won't you accept his proposal. तुम उसके प्रस्ताव को स्वीकार क्यों नहीं करोगे। तुम उसके प्रस्ताव को स्वीकार क्यों नहीं करोगे। नेक्स्ट सेंटेंस है दोस्तों I am happy to accept your invitation. मैं तुम्हारा निमंत्रण पाकर खुश हूं। मैं तुम्हारा निमंत्रण पाकर खुश हूं। I am happy to accept your invitation. Next sentence है दोस्तों people have accepted the new farmer bill. People have accepted the new farmer bill. लोगों ने नया कृषि बिल स्वीकार कर लिया है। लोगों ने नया कृषि बिल स्वीकार कर लिया है। इसका मतलब ये कि सभी सहमत हैं इस नए कृषि बिल से। तो दोस्तों नेक्स्ट वर्ड है Ability. Ability का दोस्तों मीनिंग होता है किसी कार्य को पूरा करने की मानसिक या शारीरिक शक्ति, योग्यता या क्षमता भी कहते हैं हम।
ये एक नाउन है और इसका प्लूरल होता है एबिलिटीज। वाई हट के लास्ट में आई ई एस आ जाता है। और सेंटेंस है do you have an ability to focus on priorities, do you have an ability to focus on priorities. क्या आपके पास प्राथमिकताओं पर ध्यान देने की योग्यता या क्षमता है? क्या आपके पास प्राथमिकताओं पर ध्यान देने की योग्यता या क्षमता है? नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों अबंडेंट। दोस्तों अबंडेंट का मतलब होता है बहुत बड़ी मात्रा में मौजूद या भरपूर, ये एक एडजेक्टिव है। सेंटेंस है दोस्तों what is the source of abundant happiness, what is the source of abundant happiness. इस सेंटेंस का मीनिंग हुआ भरपूर खुशी का क्या स्रोत है, भरपूर खुशी का क्या स्रोत है, मतलब कि भरपूर खुशी कैसे मिलती है, कहाँ से मिलती है। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों Abduct. दोस्तों Abduct का मीनिंग होता है किसी को पकड़कर गैरकानूनी रूप से ले जाना या अपहरण करना, जिसको हम कहते हैं। इसके सेकंड और थर्ड फॉर्म में ईडी जुड़ जाता है, एबडक्टेड हो जाता है, एबडक्टेड। और सेंटेंस है a man and his two sons have been arrested for abducting a kid. A man and his two sons have been arrested for abducting a kid. एक आदमी और उसके दो बेटों को एक बच्चे का अपहरण करने के लिए गिरफ्तार किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट वर्ड है अबॉर्ट। दोस्तों अबॉर्ट का मीनिंग होता है किसी कार्य को पूरा होने के पूर्व समाप्त कर देना, मतलब कि वो काम पूरा नहीं हुआ है उसी से पहले ही उस काम को करना बंद कर देना। इसकी दूसरा मीनिंग होता है गर्भपात करवाना या भ्रूण हत्या करना। सेकंड और थर्ड फॉर्म में ईडी जुड़ जाता है, हो जाता है अबॉर्टेड। और सेंटेंस है दोस्तों the company aborted the project suddenly. The company aborted the project suddenly. Company ने परियोजना को पूरा होने से पहले ही अचानक से समाप्त कर दिया। कंपनी ने परियोजना को पूरा होने से पहले ही अचानक से समाप्त कर दिया। नेक्स्ट सेंटेंस है दोस्तों she aborted the foetus. She aborted the foetus. दोस्तों देखो लास्ट वाला वर्ड में स्पेलिंग है F O E T U S, लेकिन इसको पढ़ते हैं foetus. She aborted the foetus. Foetus का मतलब होता है भ्रूण। तो दोस्तों इस सेंटेंस का मीनिंग है उसने गर्भपात करवाया या उसने भ्रूण हत्या की। नेक्स्ट वर्ड है दोस्तों abstain. abstain का मीनिंग होता है अपने को संयम में रखना या परहेज करना, और दूसरा मीनिंग होता है मतदान में भाग ना लेना।
इसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म में ईडी जुड़ जाता है, हो जाता है अब्सटेन्ड। और सेंटेंस है the doctor said I should abstain from smoking. Doctor ने कहा मुझे धूम्रपान से परहेज करना चाहिए। The doctor said I should abstain from smoking. Next sentence है दोस्तों, two people voted in favour, two voted against and one abstained. Two people voted in favour, two people voted against and one abstained. दो लोगों ने समर्थन में वोट किया, दो ने विरुद्ध में वोट किया और एक ने मतदान में भाग नहीं लिया। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको समझ में आ गया होगा इन सेवन वर्ड्स को किस तरह से इस्तेमाल करना, Pronounce करना और क्या इनके मीनिंग हैं। आप चाहें तो Amazon पे जाकर मेरी इस किताब को देख भी सकते हैं। अच्छी लगे तो खरीदिए, ना अच्छी लगे तो मुझ तक कमेंट यहाँ करके बताइए कि आपको क्यों अच्छी नहीं लगी। Thanks friends for watching this video. Bye friends.